नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है SARKARI MANTRA की इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जो भर्ती निकाली गई है उसके बारे में बताने वाला हूं। और ये ऑफिशियल notification है और यहाँ पे जो टोटल पोस्टों की बात करें तो पाँच हज़ार पोस्ट के लिए आवेदन होना है। और ये जो है क्लर्क की जॉब है और यहाँ पे जो है सभी राज्यों के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे महिला और जो है पुरुष सभी जो है इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। कोई भी कैंडिडेट जो एक ग्रेजुएट है या अपीयरिंग में है, जिनका रिजल्ट अभी नहीं आया, वो भी अप्लाई कर सकता है इसमें। तो दोस्तों, बिना देर करते वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं संपूर्ण जानकारी। और आइए आप लोगों को ले चलते हैं एसबीआई की Official Website पर। तो दोस्तों यहाँ पे आप तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जूनियर एसोसिएट जो कस्टमर एंड सपोर्ट सेल्स में जो वैकेंसी निकाली गई है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कर कर इसके जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है एक वैकेंसी शो होगी, recruitment of junior associate customer support and sales का, यानी क्लर्क ग्रेड की जो है ये वैकेंसी है। जो अप्लाई जो है इसमें 27 अप्रैल 2021 से स्टार्ट होगा और 17 मई 2021 तक इसका जो है आवेदन की अंतिम तिथि है। और कुछ भी पोस्टों के लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा और भी जॉब है, यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे देख सकते हैं, जिसमें आपका जो है स्पेशलिस्ट ऑफिसर का जो है पोस्ट है, जिसका आवेदन जो है ऑलरेडी रनिंग में है और 3 मई 2021 जो है इसका लास्ट डेट है। और एक और वैकेंसी है स्पेशलिस्ट ऑफिसर का ही, जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, इस, इसका भी 3 मई 2021 जो है इस लास्ट डेट है। ऐसी तीन अनदर वैकेंसी भी यहाँ पे आपके सामने शो हो रही होगी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं जो वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूँ वो है रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर एसोसिएट के बारे में, जो क्लर्क की वैकेंसी निकाली गई है उसके बारे में फुल डिटेल्स में मैं बात करने वाला हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने जो है ऑफिशियल notification पेज ओपन हो जाएगा। Advertisement number C R P D C R दो हज़ार इक्कीस बाईस जीरो नौ। तो दोस्तों आइए डिटेल में बात करते हैं। यहाँ पे आप जैसे ही इस जो है SBI clerk की notification को डाउनलोड करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं 27 अप्रैल 2021 से इसका जो है फॉर्म आवेदन होना है स्टार्ट हो रहा है और 17 मई 2021 तक जो है आप फॉर्म का आवेदन होगा। और दोस्तों यहाँ इसका Official Website दिया गया है, आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। या और इसका जो है मैं आपको वीडियो के नीचे जो है पिन करवा दूंगा इसकी Official Website का लिंक और ये Pdf का लिंक, तो दोनों वहाँ से आप जाके विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है प्री एग्ज़ाम का डेट जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है जून 2021 में, और आपका मेंस का जो टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट है वो 23 जो है जुलाई 2021 को यहाँ पे होने वाला है। तो यहाँ पे आप वैकेंसी की पूरी डिटेल देख सकते हैं, सभी राज्यों के लिए है। अहमदाबाद, बेंगलोर, भोपाल, बंगाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, जयपुर, केरल, लखनऊ, महाराष्ट्र, जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों के लिए अप्रॉक्स यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पाँच हज़ार अराउंड वैकेंसी यहाँ पे शो हो रही है क्लर्क ग्रेड की। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए किस, किसी भी स्ट्रीम में, और अगर आप एक अपीयरिंग कैंडिडेट हैं तो भी आप एलिजिबल हैं पार्टिसिपेट करने के लिए, अप्लाई करने के लिए। और आपको जो है 16 अगस्त 2021 तक आपका जो है फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन जो मिलेगा एस सी एस टी को पाँच साल, ओ बी सी के कैंडिडेट को जो है यहाँ पे तीन साल का, और पी डब्ल्यू डी जनरल या ई डब्ल्यू एस में आती हैं तो दस साल का, एस सी एस टी हैं तो पंद्रह साल का, और ओ बी सी में आते हैं तो तेरह साल का जो है ये रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा। एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे दिया गया है, और जो विधवा और डाइवोर्सी वुमेन है उनके लिए भी यहाँ पे जो है एज में रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया गया है। नॉर्मली एज एज का जो है क्राइटेरिया है वो बीस वर्ष आपका कम से कम होना चाहिए और अट्ठाईस वर्ष आपका एज रिलैक्सेशन को छोड़ करके आपका जो है डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, जो एज लिमिट है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस वीडियो को जो है स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है एग्ज़ाम का जो है प्री एग्ज़ाम की जो क्या क्या क्वेश्चन आएंगे, जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज के जो है थर्टी क्वेश्चन होंगे और मैक्सिमम जो थर्टी मार्क्स के भी होंगे, और ड्यूरेशन जो होगा बीस मिनट का होगा। इसमें न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस नंबर के और बीस जो है इसका समय अवधि रहेगी। और रीजनिंग की रीजनिंग एबिलिटी की जो है पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस नंबर के, यानी टोटल जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और हंड्रेड नंबर के होंगे, और आपका टोटल एग्जाम का ड्यूरेशन है वो एक घंटे का होगा। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और मेंस एग्ज़ाम की बात करें तो यहाँ पे आपका जो है इसमें फाइनेंशियल अवेयरनेस या जनरल अवेयरनेस आएगा और जनरल इंग्लिश भी आएगी, और यहाँ पे जनरल एप्टीट्यूड के भी क्वेश्चन आएंगे और रीजनिंग एबिलिटी और कंप्यूटर एप्टीट्यूड के क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपके सभी जो है टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे वो एक सौ नब्बे क्वेश्चन होंगे जो दो सौ नंबरों के होंगे। और टाइमिंग ड्यूरेशन यहाँ पे दो घंटे चालीस मिनट की जो है आपकी टोटल एग्जाम होगी मेंस की, जिसमें आपका जो है पचास क्वेश्चन जो है जनरल अवेयरनेस का, चालीस क्वेश्चन जो है इंग्लिश का, पचास क्वेश्चन जो है आपका क्वांटिटी एप्टीट्यूड का होगा। और रीजनिंग एबिलिटी का जो है यहाँ पे और कंप्यूटर एप्टीट्यूड का जो है फिफ्टी क्वेश्चन इसके भी होंगे। और मैक्सिमम नंबर जो है यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स दिया गया है, टोटल जो है दो सौ नंबरों का जो है आपका मेंस एग्ज़ाम करवाया जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे सैलरी की बात करें तो यहाँ पे आपको जो सैलरी जो है सत्रह हज़ार नौ सौ नौ सौ से स्टार्ट होकर के जो है अट्ठाईस उनतीस हज़ार रुपये अप्रॉक्स आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। और कुछ पोस्टों के लिए यहाँ पे जो है तीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, बयालीस हज़ार छः सौ रुपये, पैंतालीस हज़ार नौ सौ तीस रुपये, तो ऐसे जो है अलग अलग सैलरियाँ जो है आपको प्रोवाइड की जाएगी। जैसा भी पोस्ट रहेगा उसके अकॉर्डिंग जो है आपका सैलरी और जो लोकेशन होगा जॉब का उसके अकॉर्डिंग जो है आपका जो अलाउंसमेंट होता है वैसी सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो यानी उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर के जो है सैलरी आपकी अप्रॉक्स फिफ्टी थाउजेंड तक यहाँ पे मिलने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए एक सुनहरा अवसर है अगर आप बैंक में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो। और इसमें जो है अप्लाई ऑनलाइन होगा आपका जो है फॉर्म अप्लाई। और यहाँ पे जो आवेदन शुल्क लगने वाला है मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दे रहा हूँ, एस सी एस टी और जो पी डब्ल्यू डी के कैंडिडेट है उनके लिए कोई भी जो है एग्जामिनेशन फ़ीस नहीं लगेगी। और जनरल ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए सात सौ पचास रुपये का जो है अप्लीकेशन फ़ीस लगेगा, जो नॉन रिफंडेबल होगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसकी Official Website पे जो है अप्लाई करने के लिए आप विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी मेंशन किया गया है, आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस भी दिए गए हैं, वो आप लोग इसको Pdf को डाउनलोड करके चेकआउट कर लीजिएगा। जो बेसिक डिटेल्स थी मैंने जो है जॉब से रिलेटेड वो आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है। तो आपका एग्ज़ाम सेंटर जो होगा आपके जो है ये भी डिटेल दिया गया है यहाँ पे कहाँ कहाँ आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा। तो आप अपना एग्ज़ाम सेंटर जो है भरने में गलती नहीं करेंगे। और यहाँ पे कुछ फॉर्म जो है अप्लाई करने का फ़ोटोग्राफ, सिग्नेचर, थंब जो है अपलोड करेंगे, जो उसका जो है डिटेल दिया गया है। तो ऐसे आप जो है इसको डाउनलोड करके Pdf को, तो आप वो बेसिकली आपको पढ़ करके ही फॉर्म को भरना है, किसी भी प्रकार की गलती नहीं करनी है। तो दोस्तों ऐसे ही जॉब अपडेट पाने के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SARKARI MANTRA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और अगर आप चैनल पर नए आए हुए हैं तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर देंगे। धन्यवाद दोस्तों।